Welcome friends, फिर से स्वागत करती हूँ मैं मोनिका आपका मेरे चैनल पे। आज मैं दिखाने वाली हूँ आपको एक थाली जिसका स्पेशल सब्जी है karhal ki sabji, जो दाल से बनती है। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सब्ज़ी की। ये बनती है उड़द की दाल से। उड़द की दाल को पहले तीन चार घंटे के लिए भिगोना है। तो ये भीगी हुई दाल है, मैंने भिगो भिगो दिया था इसको तीन चार घंटे पहले। अब हम इसको पीस लेंगे। मिक्सी में डालेंगे हरी मिर्च, अदरक और इसका अच्छा सा एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे, बट थोड़ा दरदरा, बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाएंगे। तो लीजिए दाल पिस गई है हमारी। मैं दिखाती हूँ आपको, शायद ये कैमरे में आपको बिल्कुल महीन लग रहा हो, बट ये थोड़ी दरदरी है, बिल्कुल महीन नहीं है। ये देखिए इस तरीके से। तो ये दरदरी होती है तो इसीलिए इसका स्वाद थोड़ा बढ़ जाता है। तो चलिए अब ये बिल्कुल पिस चुका है। मैंने अब इसमें डाल दिया है थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च, हींग और थोड़ा सा धनिया। ये चारों चीज़ें डालने के बाद हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटने से ये दाल क्या है, फूल जाएगी और हमारी जो पकौड़ियाँ हैं वो बहुत ही अच्छी बनेंगी, फूली फूली सी। बिल्कुल भी टाइट पकौड़ियाँ जैसे होती है ना, वो नहीं बनेंगी। तो इसको बहुत अच्छे से फेंट लेना है। थोड़ा सा आपको ताकत लगानी पड़ेगी, बट इसको अच्छे से फेंट लेना है। अब मैं दिखाती हूँ आपको इसको जितना फेंटना है कि आपकी दाल जो है वो पानी में इस तरीके से तैरने लगे। ये देखिए ऊपर आ गई ना। तो अब इसकी हम बनाएंगे पकौड़ियाँ। ये दाल हमारी बिल्कुल हो गई है रेडी। पकौड़ियाँ बनाएंगे और इसमें से थोड़ी सी दाल हम सब्जी के लिए भी रख देंगे छौंकने के लिए। तो कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है और जल्दी से बना लेते हैं इसमें पकौड़ियाँ। इसमें कुछ पकौड़ियाँ मैं डालूँगी सब्जी में और कुछ पकौड़ियाँ डालूँगी दही भल्लों के लिए। तो लीजिए पकौड़ियाँ तल गई। अब इसी कढ़ाई का तेल कम करके मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग, जीरा और खड़ी मिर्च। और इसके भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, हल्दी, मिर्च, धनिया। तो इन सबको भुनने के बाद जो मैंने आपको बताया था हमें इसमें दाल थोड़ी सी बचानी है, तो वही दाल डाल देंगे और उस दाल को हम अच्छे से भून लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें ब्रेड ब्रेड क्रम्ब डाल सकते हैं या फिर थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं, बट दाल ज़रूर डालिएगा क्योंकि दाल से ही ये सब्ज़ी बनती है। दाल की ही पकौड़ियाँ होती हैं और दाल ही इसमें ग्रेवी में पड़ती है।
तो लीजिए, ये दाल भुनने के बाद हम जब इसमें पानी डालेंगे, वो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि जो इसके लम्स है वो सारे गल जाएँ और अच्छे से हो जाएँ। और अगर इसमें से कुछ लम्स बच भी जाते हैं पानी पूरा डालने के बाद तो ये इस तरीके से आप कर दीजिए। एक नीचे झावा लेके थोड़ा थोड़ा रसा डाल दीजिए और ये झावे से इस तरीके से कलछी से रगड़ दीजिए, ऐसे चिमचिया से। ये देखिए, इससे क्या है कि आपके सारे जितने भी लम्स हैं वो टूट जाएँगे और प्रेस हो करेंगे तो फिर वो अच्छे से दब के बिल्कुल पेस्ट बन जाएगा। तो जब ये सारे लम्स इसमें आप इस तरीके से कर देंगे जो बने हुए हैं और आपकी दाल बिल्कुल पानी में जब मिक्स हो जाएगी तो इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि ये दाल और पानी एक रस ना हो जाए। ये दोनों चीज़ें बिल्कुल एक रस हो जाएँगे, उसके बाद में हम पकौड़ी डालेंगे मतलब कि थोड़ा सा गाढ़ी हो जाए। ज़्यादा गाढ़ी मत करिएगा क्योंकि आपकी पकौड़ियाँ भी थोड़ा पानी एब्जॉर्ब करेंगी इसलिए। तो बस ये हो गया है, अब मैं इसको छोड़ देती हूँ थोड़ी देर पकने के लिए और इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा करी पत्ता, ताकि ये अच्छे से पक जाए और करी पत्ते की भी खुशबू आ जाएगी। तो दूसरी तरफ़ मैं बना रही हूँ एक सिंपल सी आलू की सब्ज़ी। वैसे तो प्याज डालती हूँ इस सब्ज़ी में मैं, लेकिन अभी सावन में प्याज यूज़ नहीं कर रही हूँ तो सिंपल हींग जीरा और हरी मिर्च से छौंक रही हूँ। ये छिलकों के साथ आलू की सब्ज़ी बनाई जाती है, टेस्ट बहुत अच्छा होता है, बहुत सिंपल सब्ज़ी होती है। कुछ नहीं, बस हींग जीरे से सब्ज़ी छौंक दीजिए, ऊपर से मिर्च और धनिया, हल्दी नहीं पड़ती इसमें। और नमक डाल के इसको पकने दीजिए। आलू सब्ज़ी जो भी है वो लोहे की कढ़ाई में ही मोस्टली बनाती हूँ मैं। तो इसमें जब लोहे की कढ़ाई में आलू भुन जाते हैं तो इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है। बहुत सिंपल सब्ज़ी है, अगर प्याज से बनाना चाहे तो प्याज की भुर्जी टाइप बना लीजिए। प्याज, सिंपल प्याज पड़ेगा और कुछ नहीं। लंबा लंबा इसी तरीके से जैसे आलू कटे हुए हैं उसी तरीके से काट के। तो लीजिए, सब्ज़ी भी बनने के लिए रख दी है मैंने और मेरी जो दाल है ये पक गई है karhal की और अब इसमें मैं डाल रही हूँ पकौड़ियाँ। पकौड़ियाँ थोड़ी दबा दबा के ही डालेंगे जैसे कढ़ी में डाली थी, ताकि इसमें रस अच्छे से भर जाए। अब इसको पकने के लिए छोड़ दिया है और दही जो लिया था छाछ, उसमें डाल दी मैंने पकौड़ियाँ और इसमें अच्छे से ये डूब गई हैं और देखिए ये मेरा karhal बहुत अच्छे से खदक गया और गाढ़ा भी हो गया है। इसको बंद करके जब हम थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ना तो ये और भी गाढ़ा हो जाता है कढ़ी की तरह। तो अगर राइस के साथ सर्व करना है तो थोड़ा इसको पतला बंद ही बंद करिएगा।
और लीजिए, देखिए आलू की सब्ज़ी भी बन गई है और आलू बिल्कुल करारे हो गए हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं ये आलू। और लीजिए, तीन चीज़ें, तीनों चीज़ें मेरी तैयार हो गई। अब लगाते हैं तड़का। तेल गरम किया, हींग जीरा डाला, करी पत्ता डाला और खड़ी मिर्च डाली और दोनों में लगा दिया अच्छे से तड़का। तो लगा लेती हूँ मैं थाली और करने जा रही हूँ मैं लंच। और आप देख लीजिए कितनी यमी एंड टेस्टी लग रही हैं दोनों ही चीज़ें, करहल भी और दही बड़े भी। और दोनों ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार तो ज़रूर बनाइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जो लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। और लीजिए थाली रेडी है, सलाद है और राइस है, रोटी है, रायता है और karhal ki sabji और दही बड़े। देखिए कितनी अच्छे से लग रही है थाली मेरी। और लीजिए तैयार हो गई लंच की थाली मेरी और मैं जा रही हूँ करने। और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आपको मेरे चैनल में कुछ भी पसंद आ रहा है तो मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you. Radhe Radhe.